दुर्गा पुजा को साल का सबसे बड़ा त्योहार में से एक माना जाता है लेकिन दुर्गा पुजा के दिन एक ऐसा घटना हुआ जिसे लोग आज भी उस हासे को यात करते हैं तो थर-thर कापने लगते हैं ये कहानी है एक छोटे से खुसाल परिवार की उस फैमिली में एक छोटी सी लड़की और उनके ममी पापा रहा करते थे उस छोटी लड़की की ममी का नाम था सुनिता और पापा का नाम था अरविंद और उस छोटी लड़की का नाम था वैसाली वैसाली के पापा एक चाय का दुकान खोल कर चाय बेशते थे और उस चाय के दुकान से जित अर्थर कापने लगे दुरगा पुजा सुरू हो चुका था और अरविंद काम में बहुत ब्यस्त रहता था एक दिन जब अरविंद की परिवार में सब लोग सो रहे होते हैं तो घर में अचानक से आँख लग जाता है जिसे सब लोग उस आँख की चपट में आकर जल कर मर हैं इस घटना से आजपास के लोग बहुत डरे होये होते हैं लेकिन लोगों को ये बात पता ही नहीं चल पा रहा था कि इतने रात को अरविंद की घर में आँख कैसे लगी घटना के तीन दिन बाद सब लोग अपने अपने घर में सो रहे होते हैं तभी उनको किसी का रहा होता है ये देखकर सारे लोग बहुत डर जाते हैं और डर के मारे लोग अपने अपने घर में चले जाते हैं इस घटना के बाद बहुत से लोगों ने वैसाली की आत्मा को घर के बाहर खेलते हुए देखने का दावा किया और कहा जाता है कि आज भी पुर्नीमा के रा जी हुई सच्ची डरवनी कहानी के बारे में तो मैं आगे की कहानी अनुराग के point of view से बताऊंगा जब भी दुरगापुजा सुरू होता था तो सब लोग मिलकर गाउं जाते थे यानि कि मेरे मामा के घर पर जाते थे हर साल की तरह 2007 में भी मैं मामा के घर जाने के लिए बहुत खुश था लेकिन मुझे पता ही नहीं था कि मेरा खुशी बहुत जल्द डर में बदलने वाला है रात के करिब 8 बजे एक सुनसान रास्ते से मैं और मेरे घर के सारे लोग एक कार में मामा के घर पर जा रहे थे उस दिन सुबा मेरे पापा काम में बहुत बीजी थे इसलिए हम को रात के समय मामा के घर जाने के लिए निकलना पड़ा जब हम लोग रास्ते पर जा रहे थे तो एक बुजुर्क आदमी गाड़ी के सामने आकर लिप्ट मांगने लगा लेकिन मेरे पापा ने गाड़ी नहीं रोकी क्योंकि गाड़ी में बैठने के लिए जगा ही नहीं था कुछ दूर जाने के बात जब मैंने गाड़ी के आईने में देखा तो वो बुजुर्क आदमी अपना कटा हुआ सिर लेकर गाड़ी के पीछे दोड़ रहा था ये नजारा देखकर मैं बहुत डर गया और मेरे पापा को गाड़ी और तेज भगाने के लिए कहा कुछ दूर जानी की बात जब हम लोग मैंन रोड में आए तो मैंने सारी बाते अपने पापा को बताई मेरा बात सुनकर मेरे पापा कहने लगे ये बात मुझे पता था इसलिए मैंने उस बुजर्क आदमी के लिप्ट मांगने के वावजूत मैंने गाड़ी नहीं रोका ये बात सुनकर मैं पूरी तरह सौक्ट हो गया दोस्तो ये थी दो सची डरावनी कहानिया दोनों में से कौन सा स्टोरी आपको अच्छा लगा नीचे कॉमेंट करके जरूर बताना दोस्तो अगर वीडियो अच्छे लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, सैर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकोल भी ना भूले तो दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद